नमस्कार दोस्तों, आपको हमारे चैनल जो है Analysis science में स्वागत किया जाता है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम यहाँ पर जो है bsc third semester examination 2023 का, वो भी नई एनईपी नई शिक्षा नीति के अनुसार कंप्यूटर एप्लीकेशन का यहाँ पर जो है C Programming and data structure का 10 Most Important Question पढ़ेंगे और साथ ही साथ इसका आंसर भी देंगे। इसके आंसर के लिए हम यहाँ पर जो है आपको Handwritten notes यहाँ पर आपको मिल जाएगी। यहाँ पर उसको कैसे Download करना है इसके बारे में यहाँ पर हम बता देंगे। आप वहाँ से जा कर के इसे Download कर लीजिएगा, वहाँ से आप इस सभी का क्वेश्चन का आंसर आप वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ से वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले बता दें, इसके पहले हमने जो यहाँ पर इसका जो है यहाँ पर आपको सिलेबस ज़रूर देख लेना होगा। सिलेबस के लिए हमने वीडियो बनाया था। डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पर bsc paper की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से जाकर उसी के अंदर आपको यहाँ से यह टॉपिक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। अन्यथा आपको डायरेक्ट वीडियो यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि आपको यहाँ से उसका सिलेबस ज़रूर पढ़ना होगा। सिलेबस पढ़ने के बाद ही आप यहाँ से कौन कौन क्वेश्चन में से इंपॉर्टेंट टॉपिक उसमें भी बताया था। तो यहाँ पर सिर्फ हमने यहाँ पर जो है उसमें से दस दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ पर हमने निकाला है जो पेपर में कई बार आ चुके हैं। तो चलिए यहाँ से इन सभी क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर है पहला क्वेश्चन के बारे में पढ़ेंगे और यहाँ पर क्वेश्चन को पढ़ने से पहले बता दें यहाँ पर हम कि यहाँ पर जो है आपको इस चैनल पर BA, BSc, MA, MSc आज सभी का पेपर आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। साथ ही साथ allahabad state university की new update भी मिल जाएगी, उन सभी का पेपर का PDF भी आपको मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ से हम वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर द-, 10 Most Important Question है। इसमें से पहला क्वेश्चन है कि डिफाइन कीजिए C Programming. यहाँ पर यह क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि C Programming क्या है, और यहाँ पर डायरेक्ट कई बार यहाँ डिफिनीशन ऑफ सी पूछता है और डिफिनीशन ऑफ प्रोग्रामिंग, दोनों यहाँ पर आपको डिफिनीशन दोनों की लिखनी होगी। तो यहाँ पर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। और साथ ही साथ यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन इसमें से है कि what is a constant, constant क्या है and what is a types of constant. यहाँ Most Important Question है जो है लगभग आपको जो है यहाँ पर थ्री टे-, तीन नंबर के क्वेश्चन में पूछता है यहाँ पर। तो यहाँ पर हमें जो है डिफिनीशन देनी होगी कि कांस्टेंट की डिफिनीशन देनी होगी और साथ ही साथ इसके कांस्टेंट के कितने टाइप्स हैं आपको उसके बारे में भी बताना होगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा है डिफाइन कीजिए फंक्शन एंड फंक्शन प्रोटोटाइप्स। देखिए यह क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हमें फंक्शन की डिफिनीशन, फंक्शन की डिफिनीशन देनी है और फंक्शन प्रोटोटाइप्स क्या है इसके बारे में भी लिखना है यहाँ पर। चलिए यहाँ से अब चौथा क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए चौथा क्वेश्चन है कि एक्सप्लेन कीजिए data structure and types. यहाँ पर यह Most Important Question है, यह लगभग आपको जो है यहाँ पर 7 नंबर के क्वेश्चन में पूछेगा, क्योंकि यहाँ पर जो है data structure के टाइप्स जो है यहाँ पर जो सभी लिखने होंगे। अब यहाँ से देखिए हमें ये डिफिनीशन इसमें से चौथे क्वेश्चन में सिर्फ पूछा क्या गया है कि एक्सप्लेन कीजिए data structure क्या है, इसके बारे में एक्सप्लेन करना है, साथ ही साथ इसके कितने प्रकार हैं इनके बारे में भी आपको लिखना है। अब यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, पाँचवा है। क्वेश्चन नंबर 5 है कि what is array, array and types and operation. यहाँ पर देखिए हमें एरे की डिफिनीशन देनी है और उसके टाइप्स भी लिखना है और साथ ही साथ ऑपरेशन क्या है, यहाँ पर एरे के ऊपर क्या क्या ऑपरेशन लगते हैं उन सभी के बारे में भी बताना है।
अब यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर पाँचवा हो गया। क्वेश्चन नंबर छठवां है यहाँ पर कि what is a stacks and queue. यहाँ पर जो है स्टैक्स क्या है और क्यू क्या है, इसके इन सभी की डिफिनीशन आपको लिखनी है। अब यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर सातवां है, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो पेपर में कई बार आ चुका है, यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर सातवां है, डिफाइन कीजिए यहाँ पर tree and explain types of tree data structure. या तो ज़रूरी मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पेपर में हर बार आता है कि डिफाइन कीजिए ट्री और साथ ही साथ इसका एक्सप्लेन कीजिए types of tree data structure. यहाँ पर हमें ट्री की डिफिनीशन लिखनी है और साथ ही साथ ट्री के कितने टाइप्स हैं उनसे tree data tree data structure के कितने टाइप्स हैं उनके बारे में भी लिखना है। अब क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आठवां है, या लॉन्ग में क्वेश्चन आता है। यहाँ पर सिर्फ हमने यहाँ पर इसकी डिफिनीशन के बारे में बताया, इसकी डिफिनीशन और इसके ऑपरेशन भी पूछता है। तो यह लॉन्ग में आता है कि व्हाट इज़ सॉर्टिंग एल्गोरिथम, साथ ही साथ सॉर्टिंग एल्गोरिथम के कितने पार्ट्स हैं उसके बारे में भी पूछता है। तो यह मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है कि डिफिनीशन यहाँ पर हमें देनी है सॉर्टिंग एल्गोरिथम की। अब क्वेश्चन नंबर नौवां है, यहाँ पर देखिए डिफिनीशन है यहाँ पर कि अनडायरेक्टेड एंड डायरेक्टेड ग्राफ्स। सही, कई बार तो इसकी डिफिनीशन ग्राफ के पूछता है और साथ ही साथ ग्राफ के टाइप्स पूछता है, जिनमें अनडायरेक्टेड एंड डायरेक्टेड ग्राफ्स इसके टाइप्स होते हैं। तो यहाँ पर आपको जो है सिर्फ डिफिनीशन लिखनी है डायरेक्टेड और अनडायरेक्टेड ग्राफ्स की। आप इनके ग्राफ्स की डिफिनीशन भी पढ़ लीजिएगा, ध्यान रखिएगा, दोनों क्वेश्चन में से पूछे जाते हैं। अब यहाँ से देखिए लास्ट क्वेश्चन है, what are a basic operation of data structure. यहाँ पर जो है बेसिक ऑपरेशन क्या होता है डाटा स्ट्रक्चर का, इसके सभी के बारे में आपको लिखना है, या लॉन्ग में यह भी क्वेश्चन आता है, तो यह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए यहाँ से अब वीडियो को समाप्त हुई। अब आपको हैंड राइटिंग नोट्स कैसे Download करना है, हैंड राइटिंग नोट्स के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, जहाँ पर आपको यहाँ पर उस लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक साइट का पेज ओपन हो जाएगा। वहाँ पर आपको जो एक टेबल दिखाई देगा जिसमें आपको यहाँ पर सिलेबस और उसके जो यहाँ पर C Programming का अलग notes, hand writing notes handwriting notes मिलेगा। उसके सामने क्लिक here का बटन दिया गया है, वहाँ पर आप क्लिक करके Download कर सकते हैं। उसके बाद डाटा स्ट्रक्चर का भी आपको जो यहाँ पर अलग से नोट्स दिया जाएगा, वहाँ से भी क्लिक करके देख सकते हैं। और यहाँ पर जो है सिलेबस भी उसकी वहाँ पर PDF मिल जाएगा, वहाँ पर भी आप क्लिक करके सिलेबस के बारे में देख सकते हैं। अभी हमने यहाँ पर जो 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए, इन, इन सभी का PDF आपको वहीं पर मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ से आप जा कर के क्लिक here पर क्लिक करके आप वहाँ से Download कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। अब यहाँ से यदि आपको वहाँ पर ना हो तो यहाँ पर टेलीग्राम पर यहाँ पर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आप जो है वहाँ पर भी लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप डायरेक्ट Download कर सकते हैं। तो चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग।